डियर फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर pawanbasniwal आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, यहाँ पिछले वीडियो में हमने देखा था जैसा कि फार्मास्यूटिकल inorganicchemistry के क्वेश्चंस पढ़े थे और आपको उसको डिटेल डिस्क्रिप्शन बताया था फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखना फ्रेंड्स, बहुत सारे क्वेश्चंस दे दिए थे, बताए थे मैंने आपको, जिसमें इंपॉर्टेंट फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, जिसमें आंसर को एक्सप्लेन किया था हिंदी और English में। उसी से, उसी के आगे की सीक्वेंस में, उसी सीरीज में हम देखेंगे। और यदि आपने पिछला वीडियो भी नहीं देखा तो इसका वीडियो देखें और इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बहुत सारे प्लेलिस्ट मिल जाएगी और उसमें क्वेश्चंस वाली प्लेलिस्ट भी मिलेगी आपको और अदर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट भी मिलेगी, जिसमें आप जो डिजायर्ड आपका टॉपिक है वो पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखना, अपन शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन that is friends देखना, concentration of hydrogen peroxide as per IP. Friends hydrogen peroxide क्या हो, का फॉर्मूला होता है H two O two. Okay, hydrogen peroxide क्या होता है, ऑक्सीडाइजिंग हो एजेंट होता है जो H two O plus oxygen बनाता है, और this oxygen known as nascent oxygen. Okay, nascent oxygen होता है और ये नेसेंट ऑक्सीजन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है। ओके, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है। इससे मतलब क्या होगा, जो बैक्टीरिया या जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होगा वो किल हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से तो ये फ्रेंड्स ये हो गया। इसकी कंसंट्रेशन अलग अलग होती है, वो किस तरह से होती है देखिएगा फ्रेंड्स। यहाँ पे आईपी और बीपी क्या बोलता है, six percent weight by volume hydrogen peroxide होना चाहिए, that is twenty times of its volume of available oxygen. यहाँ ट्वेंटी टाइम्स अवेलेबल ऑक्सीजन होना चाहिए। और यदि इसकी रेंज की बात करें तो six to seven percent weight by volume होगा, वो ये तो बोलता है आईपी। यूएसपी क्या बोलता है, थ्री परसेंट। इसका मतलब समझना लॉजिकली, इसका जस्ट हाफ बोलता है फ्रेंड्स, तो ट्वेंटी टाइम्स से टेन टाइम्स हो गया फ्रेंड्स यहाँ पे। और यदि मैं स्ट्रॉन्ग आयोडीन सॉल्यूशन की बात करता हूँ फ्रेंड्स, तो देखिएगा strong iodine solution hydrogen peroxide that is twenty seven percent weight by volume as a chemical use होता है। ओके, और लेबोरेटरी केमिकल वर्ड बात आती है जब फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा thirty percent weight by volume hydrogen peroxide होता है। ये इस तरह से तो हमारा ये आईपी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन है। यदि बीपी बोलता है तो भी वही आंसर होता है। आईपी और बीपी क्या है, सिक्स परसेंट वेट बाय वॉल्यूम। इस तरह से जो आंसर हो गया हमारा, answer is the first. Okay, तो ये आपका आंसर कंप्लीट हुआ। यदि हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, देखिएगा friends, for use of pharmaceutical purpose best stabiliser for hydrogen peroxide. Friends जैसा कि मैंने पिछली में बताया था कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड इस तरह से नेसेंट ऑक्सीजन देता है। ओके, और इस ऑक्सीजन को हमने क्या की बोला था, नेसेंट ऑक्सीजन। ये वाली रिएक्शन हाईली अनस्टेबल होता है। यदि हमने बोतल को, इसकी बोतल जो होती है हाइड्रोजन पेरोक्साइड की, इसकी बोतल को हमने क्या कर दिया, लैब में इसको ओपन रख दिया, तो क्या होगा, दूसरे दिन यदि हम आएंगे तो इसमें से ऑक्सीजन जो है ये बाहर निकल जाएगा और यहाँ पे जो बचा था वो सिंपल वाटर मॉलिक्यूल ही बनेगा। इसलिए मतलब बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है। इसके लिए फ्रेंड्स क्या करते हैं, इसकी स्टेबिलिटी इंक्रीज करने के लिए पहला देखते हैं इसकी पीएच को दो से तीन के आसपास कर देते हैं। किससे करेंगे, या तो सल्फ्यूरिक एसिड से करेंगे या फॉस्फोरिक एसिड से करेंगे। ये तो पहला इसको स्टेबिलिटी करने का। दूसरा इसमें एडिटिव डालते हैं, that is a preservative या स्टेबलाइजिंग एजेंट बोलेंगे, जिसको बॉरिक एसिड भी बोलते हैं, यूरिया भी लेते हैं, एसिटनलाइड भी लेते हैं और हेक्सामिन भी लेते हैं। और इसी तरह से साथ में और दूसरा और क्या ले सकते हैं, क्यूनिन सल्फेट ले सकते हैं, that is two zero point two percent quinine sulphate, और ये as a best stabiliser among these condition. Okay, तो यहाँ पे स्टेबलाइजिंग के लिए यूरिया भी है और क्यूनिन सल्फेट भी है, लेकिन यहाँ पे हमसे पूछा गया है क्या बेस्ट स्टेबलाइजर, तो आंसर क्या होगा आपका, वो हो गया क्यूनिन सल्फेट। ऑल्दो ये सारे के सारे स्टेबलाइजर है, लेकिन बेस्ट स्टेबलाइजर की बात करेंगे तो क्यूनिन सल्फेट हो गया। Okay, come to the next question friends. देखना ब्लीचिंग पाउडर क्या होता है। ब्लीचिंग पाउडर बेसिकली कैल्शियम के साथ में ऑक्सीजन और क्लोरीन, फिर ऑक्सीजन और क्लोरीन इस तरह से जुड़ा रहता है। और यहाँ पे इसको देखूंगा तो आपका आंसर क्या बनेगा, सी बनेगा। मींस कैल्शियम के साथ में Cl और ऑक्सीजन दोनों जुड़ा हुआ है, जिसका दूसरा नाम कहलाता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट। ओके, ये क्या कौन सी कैटेगरी का है, ये antimicrobial कैटेगरी का है, antimicrobial माइक्रोबियल कैटेगरी का है। antimicrobial मींस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करता है। Okay, come to the next. Next आता है friends, potassium permanganate is used as. Basically potassium permanganate friends ये वाला होता है, ये सॉलिड क्रिस्टल्स होते हैं, क्रिस्टल्स होते हैं फ्रेंड्स। यदि हम इसका दूसरा नाम बोलते हैं तो क्या बोलते हैं इसको, लाल दवा भी बोलते हैं, जो घरों में बोला जाता है लाल दवा के नाम से कहलाता है ये। ओके, यदि हम इसका सॉल्यूशन बनाएंगे तो इस तरह का जो सॉल्यूशन बनेगा, ये इस तरह से सॉल्यूशन बनेगा। इस सॉल्यूशन को भी हम अलग-अलग कंसंट्रेशन में यूज लेते हैं, वो कंसंट्रेशन डिफरेंट डिफरेंट होती है फ्रेंड। देखिएगा, पहला आता है वन इन थाउजेंड, मतलब एक ग्राम थाउजेंड ग्राम वाटर में लेंगे तो वन इन थाउजेंड होगा। बेसिकली ये यूज होता है फ्रेंड्स इसके लिए क्या, For cleaning and, uh, ulcer and abscesses, यदि घाव वगैरह हो गया उसके लिए यूज करते हैं। और यहाँ पे यदि वन इन थाउजेंड की बात, आ, फोर थाउजेंड की बात करेंगे, फोर थाउजेंड का मतलब हो गया, uh, one in two four thousand ratio हो गया। एक्वा सॉल्यूशन का मतलब वही वाटर की ही बात कर रहे हैं यहाँ पे। और ये वाला यूज होता है एज ए गार्गल के तौर पे। Okay, similarly point, point zero two percent solution again वही एक्वस कंडीशन का होगा। और ये फ्रेंड्स बेसिकली इसके लिए यूज होता है, means treatment of poisoning of morphine, opium and strychnine. Basically इस, ये क्या कहलाता है, इसको बोलते हैं स्टोमक वॉश। स्टोमक वॉश करने के लिए काम किया जाता है। और ये point zero two percent friends generally students को नहीं पता होता है कि, अम, पोटेशियम परमैंगनेट को मॉर्फिन, ओपियम और स्ट्रिचनिन मीन्स ये तीनों के तीनों क्या है, एल्केलॉइड्स है, इन तीनों की ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है। इस तरह से आंसर क्या हो गया फ्रेंड्स हमारा, answer is the D. Okay, ये हो गया हमारा पोटेशियम परमैंगनेट का। नेक्स्ट अपन देखते हैं फ्रेंड्स स्ट्रॉन्ग आयोडीन सॉल्यूशन क्या होता है। फ्रेंड्स आयोडीन की बात करते हैं अपन, आयोडीन वाटर इनसोल्युबल होता है, वाटर इनसोल्युबल होता है मींस ये वाटर में सोल्यूबल नहीं होता। इसीलिए हम क्या करते हैं, पेस्टल मोटर में, पेस्टल मोटर में क्या करते हैं, इसको पेस्टल मोटर में इसको आयोडीन को डालते हैं यहाँ पे, और साथ आयोडीन के साथ में हम पोटेशियम आयोडाइड डालते हैं और ट्राइचुरेट करते हैं। ट्राइचुरेट करते टाइम के I three बन जाता है, जिसको पोटेशियम ट्राई आयोडाइड बोलते हैं। और इस तरह से फ्रेंड्स यहाँ पे ये, ये वाली फॉर्म क्या होती है, वाटर सोल्यूबल होता है, वाटर सोल्यूबल होता है। यहाँ पे फ्रेंड्स देखिएगा पोटेशियम आयोडाइड के साथ में हम कई बार सोडियम आयोडाइड भी लेते हैं, मीन्स इसके सॉल्ट लेते हैं। तो देखिएगा यहाँ पे अलग-अलग कंसंट्रेशन के सॉल्यूशन बना सकते हैं अपन देख। और आयोडीन दूसरी कंडीशन क्या है, आयोडीन अल्कोहल में सॉल्यूबल होता है, अल्कोहल में क्या होता है, सॉल्यूबल होता है। तो देखिएगा आप यहाँ पे पहला क्या है, aqueous iodine solution that is IP और बीपी, जिसको अपन स्ट्रॉन्ग आयोडीन यूएसपी सॉल्यूशन भी बोलते हैं, जिसका दूसरा नाम है फ्रेंड्स लुगोल सॉल्यूशन, इसी का दूसरा नाम है लुगोल सॉल्यूशन भी। तो इसके कितने नाम हो गए, aqueous iodine solution BP, aqueous iodine solution IP, aqueous iodine solution, strong iodine solution USP और लुगोल सॉल्यूशन। इस तरह से इसके चार नाम हो गए। ओके, तो ये वाली कंडीशन तो कौन सी है, ये वाली कंडीशन फ्रेंड्स means five percent weight by volume plus ten percent weight by volume potassium iodide डाल रहे हैं। क्लियर है। यदि वीक आयोडीन सॉल्यूशन आईपी और बीपी की बात करता हूं, देखना फ्रेंड्स ये वीक की बात कर रहे हैं तो इससे कम होगा, तो यहाँ पे हमने पोटेश आयोडीन और two point five percent potassium iodide, ये हो गया हमारा weak iodine solution. Okay, now अब स्ट्रॉन्ग आयोडीन सॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, that is the IP. Strong का मतलब हम आयोडीन इससे ज़्यादा डाल रहे हैं, पहले वाले से ज़्यादा डाल रहे हैं हम। इसका मतलब पाँच से क्या कर दिया हमने, दस परसेंट कर दिया फ्रेंड्स, पाँच से हमने दस परसेंट कर दिया। लेकिन ये दस परसेंट आयोडीन सॉल्यूबल नहीं होता, इसलिए उसमें हमें एल्कोहल डालना पड़ता है, इसलिए अल्कोहलिक सॉल्यूशन लेते हैं। चूंकि हमने यहाँ पे अल्कोहल डाल दिया इसलिए हमें पोटेशियम आयोडाइड क्या है सिक्स परसेंट ही लेना पड़ता है, इसलिए स्ट्रॉन्ग आयोडीन सॉल्यूशन क्या हो गया हमारा, ये हो गया दैट इज आंसर सी। और आयोडीन टिंचर में क्या होता है फ्रेंड्स, ये वाला आयोडीन टिंचर है जिसमें टू परसेंट आयोडीन होता है, टू पॉइंट फोर परसेंट इसमें सोडियम आयोडाइड विद अल्कोहल। जब भी हम टिंचर की बात करेंगे तो टिंचर का मतलब अल्कोहल होता है, टिंचर में सोडियम आयोडाइड होता है, ये एक इंपॉर्टेंट है। इस तरह से मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर बता दिया है। हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो गया, C answer, that is strong iodine solution, ten percent iodine और six percent, uh, weight by volume potassium iodide in alcoholic solution. Okay, come to the next. Next आता है friends, argyria is the result of prolong use of. Argyria basically क्या होता है, जब हम देखना हम कंपैरिजन करते हैं, ये तो हम, अ, नॉर्मल हैंड हो गया, यदि हम सिल्वर से रिलेटेड कोई भी कंपाउंड या मॉलिक्यूल या कोई ड्रग यूज करते हैं, वो क्या होता है, प्रोलोंग यूज होते हैं तो, अ, सिल्वर का डिपोजिशन हो जाता है स्किन में, डिपोजिशन हो जाता है स्किन में, और उस डिपोजिशन की वजह से स्किन का पिगमेंटेशन हो जाता है, स्किन पिगमेंटेशन कहलाता है। और स्किन पिगमेंटेशन, यही यहाँ पे स्किन का पिगमेंटेशन हो रहा है, इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, अर्गेरिया बोलते हैं। तो फ्रेंड्स सिल्वर नाइट्रेट से अर्गेरिया होता है, माइल्ड सिल्वर प्रोटीन से अर्गेरिया होता है। इस तरह से हमारा जो आंसर है that is D answer. Okay, next आता है फ्रेंड्स देखना, quick silver is present in nature. Quick silver पहला तो हम किसको बोलते हैं फ्रेंड्स, मरकरी को हम क्विक सिल्वर बोलते हैं, एच जी को हम मर-, बोलते हैं क्विक सिल्वर। और मरकरी का सबसे ज़्यादा क्या है यहाँ पे, इसकी डेंसिटी होती है, और डेंसिटी होती है। इसकी दूसरी खास बात क्या है, इसका यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म एक्सपेंशन होता है। यूनिफॉर्म एक्सपेंशन कब होता है, ऑन हीटिंग, ऑन हीटिंग। इसी वजह से इस, इसको हम क्या करते हैं, इसको हम थर्मामीटर में यूज करते हैं। इस प्रॉपर्टी को यूज करते हुए, अ, क्या होगा, इसको थर्मामीटर में यूज करते हैं। मरकरी सिर्फ एक ही फॉर्म में मिलता है जिसको बोलते हैं रेड क्रिस्टलाइन सल्फेट, जिसका दूसरा नाम है सिनाबार। इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया ए आंसर हो गया। ओके, नेक्स्ट आता है friends, that is milk of sulphur and flour of sulphurs are respectively. Friends जब भी सल्फर की बात आती है तो बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। मैं इसी एक स्लाइड में आपको सारे के सारे क्वेश्चंस का आंसर बताऊंगा, देखना फ्रेंड्स। सल्फर बेसिकली किससे मिलता है? आयरन पायराइट से मिलता है। आयरन पायराइट के साथ में सल्फर मिलता है हमें, और इसको फूल्स गोल्ड, जो मूर्खों का सोना होता है उसको बोलते हैं। दूसरा नाम इसका जेम स्टोन भी बोला जाता है। ये तो पहला क्वेश्चन हो गया, जेम स्टोन किसको बोलते हैं, फुल्स गोल्ड किसको बोलते हैं, सल्फर किससे मिलता है, आयरन पायराइट से। फ्रेंड्स ये अलग अलग क्या होता है, फॉर्म में मिलता है, जिसका पहला है सॉलिड फॉर्म में मिलता है। सॉलिड फॉर्म दो तरह का होता है, rhombic and monoclinic. Rhombic sulphur को हम क्या बोलते हैं, अल्फा सल्फर या सबलाइम्ड सल्फर या फ्लावर ऑफ सल्फर। ये तीन नाम है किसके, रोम्बिक सल्फर कौन सा, सॉलिड वाला। मोनोक्लोनिक सल्फर क्या होता है, बीटा सल्फर कहलाता है। ओके, उसके बाद में लिक्विड सल्फर भी होता है। लिक्विड सल्फर क्या होता है, जिसको लैम्डा सल्फर भी और म्यू सल्फर, इसकी दो फॉर्म होती है लिक्विड की। जिस तरह से सॉलिड की रॉम्बिक एंड मोनोक्लोनिक होती है, उसी तरह से लिक्विड की क्या होगी, lambda sulphur and mu sulphur. Friends यहाँ पे आगे यही चीज खत्म नहीं होती, यहाँ पर भी इसके आगे भी बहुत सारी टर्मिनोलॉजी आती है, देखते हैं कैसे समझते हैं। यहाँ पे यदि इस म्यू सल्फर को मैं सुपर कूल करूंगा, सुपर कूल करने का मतलब यहाँ पे टेम्परेचर मैं बहुत कम कर दूंगा, तो सुपर कूल करने से लिक्विड क्या होगा, सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा। वो क्या किस फॉर्म में आ जाएगा, उसको बोलते हैं हम plastic sulphur. Means mu sulphur को सुपर कूल करने से हमें क्या मिलेगा, प्लास्टिक सल्फर। ओके, फिर उसके बाद में आगे देखते हैं, यदि एजिंग, एजिंग का मतलब क्या होता है, यहाँ पे एजिंग का मतलब होता है इसको काफी दिनों तक रख दिया हमने, तो इससे जो बनेगा वो सल्फर होगा एमॉर्फस सल्फर। ओके, ये तो हो गया amorphous sulphur, plastic sulphur, mu sulphur. Okay, अब दूसरा आगे देखते हैं फ्रेंड्स, फ्लावर ऑफ सल्फर को हम यदि बॉयल करते हैं लाइम वाटर के साथ में, लाइम वाटर के साथ गर्म किया तो क्या होगा, हमें जो सल्फर मिलेगा वो प्रेसिपिटेड फॉर्म में मिलेगा, और ये प्रेसिपिटेड फॉर्म सल्फर क्या कहलाता है, मिल्क ऑफ सल्फर कहलाता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन आ जाओ दोबारा से, मिल्क ऑफ सल्फर क्या हो गया, मिल्क ऑफ सल्फर हो गया प्रेसिपिटेट सल्फर, और फ्लावर ऑफ सल्फर कौन सा हो गया, सबलाइम्ड सल्फर। तो फ्रेंड्स देखना, प्रेसिपिटेट तो ये वाला है, सबलाइम्ड ये है, तो इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया कौन सा, सी आंसर हो गया। क्लियर है, शायद समझ में आ गया होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है सारी पूरी की पूरी स्लाइड, तो इसको आप समझना देखना।
नेक्स्ट आता है एस्ट्रिजेंट्स। फ्रेंड्स एस्ट्रिजेंट्स क्या होते हैं? एस्ट्रिजेंट का मतलब समझना, एस्ट्रिजेंट का मतलब होता है प्रोटीन को जो प्रेसिपिटेट करेंगे, प्रोटीन प्रेसिपिटेटिंग एजेंट को बोलते हैं एस्ट्रिजेंट। फ्रेंड्स यहाँ पे इसको समझना, यदि थोड़ा सा माइनर कट लग गया तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, स्प्रे कर देते हैं। स्प्रे करने से क्या होगा, बहुत सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पे थोड़ा सा देखना, ये प्रोटीन, यहाँ की जो प्रोटीन है प्रेसिपिटेट हो जाएगी और इस घाव को, छोटे से कट को क्या करेंगे, बंद हो जाएगा। इस घाव से बंद होने की वजह से क्या होगा, यहाँ ब्लीडिंग जो होने वाली थी यहाँ पे ब्लीडिंग रुक जाएगी। इस कंडीशन को हम बोलते हैं स्टैप्टिक, मतलब स्मॉल कट को या स्मॉल ब्लीडिंग को बहुत रोक देता है, इस कंडीशन को हम बोलते हैं स्टैप्टिक। फ्रेंड्स यहाँ प्रिस्पिरेशन में अंडर आर्म्स पे क्या होता है, पसीना आता है, प्रिस्पिरेशन होता है। हम यहाँ पे डिओड्रेंट का स्प्रे करेंगे या एस्ट्रिजेंट का स्प्रे करेंगे तो यहाँ के जो सेल्स की जो प्रोटीन होगी वो क्या होगी, प्रोटीन सारी की सारी क्या होगी, प्रेसिपिटेट हो जाएगी। जो यहाँ के पोर्स होंगे, छेद होंगे, इस छेद को क्या हो, यहाँ के पोर्स को क्या करेगा, प्रोटीन प्रेसिपिटेशन से वो यहाँ पे पूरा का पूरा बंद हो जाएगा। और क्या होगा, माइक्रो ऑर्गन माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी मर जाएंगे और साथ में यहाँ पे प्रिस्पिरेशन नहीं होएगा, मतलब पसीना आना बंद हो जाएगा। पसीना बंद होएगा तो इस को बोलते हैं एंटी प्रिस्पिरेंट। ओके, और बट ऑब्वियस माइक्रो ऑर्गेनिज्म यहाँ पे सारे के सारे किल हो जाएंगे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैसे किल होंगे, ये सपोज बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर है और बैक्टीरिया सेल है, इस बैक्टीरिया को जैसे ही मैं एंटी एस्ट्रिजेंट डालूंगा तो इसकी जो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो लाइपोप्रोटीन की बनी होती है। लाइपोप्रोटीन की बनी होगी तो क्या होगा फ्रेंड्स, ये इसका प्रेसिपिटेशन हो जाएगा, मतलब पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। इस तरह से ये डिओड्रेंट भी काम करेगा, स्टैप्टिक की तरह भी काम करेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, आंसर होगा यहाँ पे हमारा डी। ओके, आंसर हमारा यहाँ पे क्या होगा, all of the D answer होगा। ये हो गया हमारा D answer. Okay, come to the next, which is not astringent. जैसा कि हमने एस्ट्रिजेंट की बात कही, बहुत सारे एग्जांपल एस्ट्रिजेंट के, aluminium acetate solution, alum, aluminium sulphate, aluminium sub acetate solution, zinc chloride, zinc sulphate, toughened silver nitrate, zirconium silicate, zirconium carbonate, zirconium oxide, radicals of metal that is permanganates. तो फ्रेंड देखना, जिंक सल्फेट आ रहा है, एलम आ रहा है, जिरकोनियम ऑक्साइड आ रहा है, एस्ट्रिजेंट कौन सा नहीं है, ये वाला नहीं है। इसका मतलब आंसर क्या हो गया हमारा, आंसर हो गया हमारा ए। ओके, ये है एस्ट्रिजेंट का। फिर आगे देखते हैं friends, white vitriol. White vitriol किसको बोलते हैं, जिंक सल्फेट को बोलते हैं फ्रेंड्स। Is used as, किसमें यूज होता है फ्रेंड्स देखना, व्हाइट विट्रियोल बेसिकली व्हाइट जो चीनी की जैसा होता है फ्रेंड्स, ये बहुत ध्यान देने वाली बात है। इसको यदि हम क्या करेंगे, इसको हम ग्राइंड कर लेंगे, पीस लेंगे तो इस तरह का पाउडर बन जाता है। ओके, ये तो पाउडर हो गया और ये इसके क्रिस्टल्स हो गए। क्लियर? तो यहाँ पे ये रिफ्लेक्स एमेटिक की, की तरह भी काम करता है, जो नार्कोटिक पॉइजनिंग में काम करता है, वाइट एंटीसेप्टिक की तरह भी काम करता है और ऑफ्थाल्मिक एस्ट्रिजेंट की भी तरह काम करता है। तो इस तरह से जो आंसर हो गया हमारा, आंसर हो गया हमारा डी, आंसर हो गया हमारा डी। क्लियर है? ये हो गया। Next, A substance used as uh, used with the tooth uh, brush for the purpose of cleaning accessible uh, surface of the teeth क्या कहलाता है फ्रेंड्स? यहाँ पे हमारे पास चार टर्मिनोलॉजी आ रही है, डिसेंसिटाइजर आ रहा है, डेंटिफ्राइसेज आ रहा है, माउथ वॉश आ रहा है और एंटी केरीज आ रहा है। इसको समझने के लिए, इस आंसर समझने के लिए मैं पहले चारों टर्मिनोलॉजीज को बताता हूँ। डिसेंसिटाइजर क्या होता है फ्रेंड्स? यहाँ पे पेशेंट के यदि कोई ठंडा या गर्म चीज खाए तो बहुत ज़्यादा यहाँ सेंसिटाइजेशन हो जाता है। यहाँ पे हम पेशेंट को क्या करते हैं, डिसेंसिटाइजर मतलब यहाँ पे सेंसिटिविटी को रोक देते हैं, इस सेंसिटिविटी को। तो सेंसिटिविटी को रोकने के लिए जिंक क्लोराइड लिया जाता है, स्ट्रोंशियम क्लोराइड लिया जाता है और फॉर्मेल्डिहाइड लिया जाता है। ये एज ए डिसेंसिटाइजर यूज होते हैं। क्लियर है? ये क्वेश्चन बनता है एक अलग से। फिर आता है डेंटिफ्राइसेस। फ्रेंड्स, डेंटिफ्राइसेस क्या होता है? जो पाउडर या होता है उसको ब्रश पे लगा के दांतों को साफ किया जाता है, वो उनको डेंटिफ्राइसेस बोलते हैं, जिसमें एग्जांपल है calcium carbonate, calcium phosphate, magnesium carbonate, ये तीनों के तीनों एज ए डेंटिफ्राइसेस यूज होते हैं। ओके, फिर आता है माउथ वॉश। माउथ वॉश के लिए फ्रेंड्स, माउथ वॉश मतलब मुंह में लिक्विड लेके उसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करना है वहाँ पे, तो ये माउथ वॉश है। और इसका एग्जाम्पल क्या कहलाता है फ्रेंड्स, that is chlorhexidine भी लेते हैं और पेरोक्साइड्स भी लेते हैं, और डिपेंड करता है कौन सा कंपनी का किस तरह से है और क्या फॉर्मुलेशन बनाता है। फिर आता है फ्रेंड्स के एंटी कैरी एजेंट्स। फ्रेंड्स देखना दांतों में इस तरह की कैरीज हो जाती है, कैविटीज हो जाती है। इन कैविटीज को क्या करते हैं यहाँ पे बहुत सिंपल से तरीके से हम फ्लोराइड से रिलेटेड हम लेते हैं, कोई भी सॉल्ट लेते हैं, that is generally stannous fluoride और सोडियम फ्लोराइड लिया जाता है। जनरली ये दो यूज होते हैं as a anti caries agent. तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो आंसर हुआ टूथब्रश पे लगा के करने वाला, that is dentifrices. इस तरह से हमारा जो आंसर यहाँ पे हो गया बी आंसर हो गया डेंटिफ्राइसेस। ओके, फिर आता है next, choose the true statement for the following. Friends देखना यहाँ पे uh, क्या क्या है। जो पॉलीमेरिक सोडियम मेटाफॉस्फेट है, जिसका दूसरा नाम होता है मेड्रेल सॉल्ट, और ये मेड्रेल सॉल्ट किस काम आता है, क्लीनिंग पर्पज के काम आता है, पॉलिशिंग एजेंट की तरह काम आता है और एब्रेसिव डिटर्जेंट की तरह भी काम आता है। फिर फ्रेंड दूसरा आता है butter of zinc is synonym of the zinc chloride. Yes, butter of zinc को हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, टॉपिकल डिसेंसिटाइजर, जैसा अभी हमने पिछले क्वेश्चंस में देखा था, टॉपिकल डेंटाइन डिसेंसिटाइजर होता है, टेन परसेंट सॉल्यूशन लिया जाता है और एज ए एस्ट्रिजेंट भी यूज होता है, जो स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन के लिए यूज होता है, जो परसेंट कम होता है डिसेंसिटाइजर के लिए टेन लेते हैं और स्किन के लिए क्योंकि स्किन बहुत सेंसिटिव होता है इसलिए यहाँ पे कम परसेंटेज लिया जाता है। तो ये हो गया जिंक क्लोराइड, जिसका दूसरा नाम है बटर ऑफ जिंक। क्लियर। फिर आता है friend sodium fluoride is used as a dental caries, जैसा कि अभी मैंने पिछली क्वेश्चन में बताया था फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। वन पीपीएम फ्लोराइड जो होगा वो हमारे ड्रिंकिंग वाटर में असेंशियल है। क्यों असेंशियल है? क्योंकि हमारे दांतों के लिए बहुत ज़रूरी है। और यदि one point five ppm use कर लेंगे ड्रिंकिंग वाटर में, क्या फ्लोराइड, फ्लोराइड की बात कर रहे हैं, तो ज़्यादा फ्लोराइड हो गया, देखना पीपीएम वन पॉइंट वन पीपीएम तो असेंशियल है, वन एंड हाफ पीपीएम होते ही क्या होगा, मॉटलिंग ऑफ टीथ, दांतों का डिसकलरेशन हो जाएगा, दांत गंदे दिखने लग जाते हैं, उसको बोलते हैं discolouration of teeth, that is a mottling of teeth. Clear है? तो सारे के सारे स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, that is question answer is the D. Okay, फिर आता है friends next question, choose not true statement for the following. Friend देखना, strontium chloride and zinc chloride used as a desensitizer, yes desensitizer की तरह यूज होता है, जैसा कि हमने पिछले में देखा था। Di calcium phosphate is used as a source of calcium and phosphorus in calcium deficiency status state in the pregnancy and lactation. Friends ध्यान देना, प्रेगनेंसी में क्या होता है, यहाँ पे बच्चे का डेवलपमेंट हो रहा होता है, तो बच्चे का डेवलपमेंट हो रहा होता है फ्रेंड देखना यहाँ उस टाइम पे क्या होगा, बोन्स, बोन्स का डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा होता है। बोन्स में क्या होता है, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस रहता है, और डाई कैल्शियम जो फॉस्फेट यूज करते हैं वो एब्जॉर्ब होता है और एब्जॉर्ब होके वो एज ए न्यूट्रिएंट सप्लीमेंट की तरह काम करता है, कैल्शियम और फॉस्फेट के लिए सप्लीमेंट की तरह काम करता है। और जब लैक्टेशन की कंडीशन आती है, जब बच्चे को दूध पिलाया जाता है, उस कंडीशन में भी क्या होता है, मिल्क का प्रोडक्शन होता है, मिल्क का प्रोडक्शन है फ्रेंड्स। मिल्क में क्या होता है, अगेन यहाँ पे क्या होगा, कैल्शियम भी होता है और फॉस्फोरस भी होता है। तो जब भी मदर को क्या चाहिए, ज़्यादा कैल्शियम चाहिए, तो जब भी उसको एज ए सप्लीमेंट दिया जाता है डाई कैल्शियम फॉस्फेट। ये डाई कैल्शियम फॉस्फेट में दोनों चीज़ आ जाती है, कैल्शियम भी आ जाता है और फॉस्फोरस भी आ जाता है। तो ये भी हमारा आंसर करेक्ट है। क्लियर है। फिर आता है simplified application and greater effectiveness are the advantage of the sodium fluoride is in the prevention of caries of the teeth. जैसा कि बताया था सोडियम फ्लोराइड को क्या कर रहे थे अपन, कैरीज में यूज कर रहे थे, तो ये भी हमारा आंसर सही है। फिर आता है higher concentration of fluoride in drinking water is not cause of mottling of teeth. ये गलत है फ्रेंड्स, क्यों? क्योंकि हायर कंसंट्रेशन में देखा था हमने यहाँ पे 1.5 ppm होते ही मोटलिंग करता था, तो हमारा आंसर क्या हो गया, डी आंसर हो गया। ये ट्रू नहीं है, ये वाला ट्रू नहीं है, तो आंसर हमारा क्या हो गया, आंसर डी हो गया। क्लियर। फिर आगे बात करते हैं friends, which vitamin is essential for the development of teeth. Friends इसको देखने से पहले दे, हम टीथ की देखते हैं। टीथ की ये स्ट्रक्चर है जिसको बाहर वाली सरफेस को हम इनेबल इनेमल बोलते हैं, इसके अंदर वाले को डेंटाइन बोलते हैं, और इसके अंदर वाले को हम क्या बोलते हैं, सीमेंटम। ये पल्प कहलाता है, ये रूट कहलाता है, और ये ऊपर वाला पार्ट को हम क्राउन बोलते हैं। फ्रेंड्स ये क्या है, जो डेंटाइन होता है ये वाला ये है, और सीमेंटम ये कंडीशन आ गई, और इनेमल हमारा ये है। तो ये इनेमल, इसके लिए लग कौन कौन सी विटामिन की जरूरत है। विटामिन ए की डेफिशिएंसी से क्या होता है, हाइपोप्लास्टिक एनिमल, मतलब यहाँ पे जो इनेमल में जो कैल्शियम का डिपोजिशन होता है वो परफेक्टली नहीं होता। क्लियर। फिर उसके बाद में विटामिन सी क्या करता है, impair calcification of deficiency dentine, मतलब विटामिन सी की डेफिशिएंसी होगी तो कैल्सिफिकेशन डेंटाइन में कैल्सिफिकेशन ढंग से नहीं होगा। विटामिन डी क्या करता है, डिपोजिशन ऑफ कैल्शियम और फॉस्फोरस, इसमें कैल्शियम और डिपोजिशन का क्या करता है, फेवर करता है उसको। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमारा सारे के सारे विटामिन जरूरी है, vitamin A, vitamin C and vitamin D. तो आंसर हो गया हमारा डी आंसर हो गया, that is all of the above. Clear. फिर उसके बाद में बात करते हैं फ्रेंड्स एलम क्या होता है। इसको समझने के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, वो देखना फ्रेंड्स। यहाँ पे एलम क्या कहलाता है, सल्फेट ऑफ यूनिवैलेंट मेटल को या यूनिवैलेंट मेटल या उसकी जगह अमोनियम होगा, साथ में ट्राइवेलेंट मेटल होगा, वो हमारा एलम कहलाता है। फ्रेंड्स देखना, एक तो सल्फेट होगा। इसमें बेसिकली समझने के लिए मैं एग्जांपल लेता हूँ, पोटास एलम क्या होता है देखना फ्रेंड्स। यहाँ पे पोटेशियम आ गया, उसको बोलते हैं क्या, यूनिवैलेंट मेटल। क्लियर है। एल्यूमिनियम आ गया, that is trivalent metal. Clear है। और वाटर। दूसरा अमोनियम एलम क्या कहलाता है देखना फ्रेंड्स, अमोनियम मतलब या तो यूनिवेलेंट मेटल होगा या अमोनियम होगा, करेक्ट। यहाँ पे अमोनियम आ गया, एंड ट्राइवेलेंट मेटल क्या हो गया, एल्यूमिनियम आ गया। इन दोनों को क्या है, सल्फेट है, साथ में क्या है, दोनों में 12 वाटर मॉलिक्यूल असेंशियल होते हैं। तो इस तरह से जो एलम होता है, पोटास एलम और अमोनिया एलम, यदि मैं फेरक फेरिक एलम की बात करता हूं तो उसमें एल्यूमिनियम नहीं होता, उसमें एल्यूमिनियम की जगह क्या होता है, फेरिक होता है। क्लियर है।
इस एलम का जो स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशन होगा, इसके स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशन जनरली 5 से 10% सॉल्यूशन यूज करते हैं, जो स्किन हार्ड करने के लिए काम में लिया जाता है, जो एथलीट्स जनरली अपने पैरों और इस तरह से यूज करते हैं। और जैसा कि स्टैप्टिक की तरह भी यूज किया जाता है, मतलब जो माइनर कट लग जाता है, जिससे सेविंग बना करते टाइम क्या करते हैं, फिटकरी लगाते हैं कि नहीं लगाते, जो माइनर कट होता है उसको। तो यहाँ पे देखना फ्रेंड्स, पहला आंसर पहला क्या है, sulphate of univalent metal and trivalent metal, correct है, ये सही है answer. Sulphate of ammonium and trivalent metal correct है, used as a styptic for minor cut correct है। इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया यहाँ पे fourth, that is D answer. Clear है, ये सारे के सारे क्लियर है एलम के लिए। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं friends, which is saline cathartic. Friends cathartic, यहाँ पे वर्ड है सैलाइन कैथार्टिक। इसको समझने के लिए मैं आपको पहले सैलाइन कैथार्टिक कब यूज किया जाता है, कॉन्स्टिपेशन में यूज किया जाता है। कब यूज किया जाता है, कॉन्स्टिपेशन में यूज किया जाता है। कॉन्स्टिपेशन में यूज करने के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसा कि पहला है माइल्ड परगेटिव और लैक्सेटिव होता है। माइल्ड परगेटिव और लैक्सेटिव अलग अलग कैटेगरी के होते हैं। बल्क प्रोड्यूसिंग होता है जो स्टूल का वॉल्यूम इंक्रीज करता है, जो जनरली इसबगोल एगार दिया जाता है। दूसरा होता है स्टूल सॉफ्टनर होता है, जो या इमोलिएंट कहलाता है, जो लुब्रिकेशन करता है, स्टूल को सॉफ्ट करता है, that is liquid paraffin. फिर दूसरा कैटेगरी आता है स्ट्रॉन्ग परगेटिव की कैटेगरी आती है। ये माइल्ड पहली थी, दूसरी आ गई स्ट्रॉन्ग परगेटिव की। इसमें इरिटेंट और स्टिमुलेंट परगेटिव की तरह बात करेंगे, जिसमें फिनोफ्थेलिन, सेना ग्लाइकोसाइड्स होते हैं। फिर आता है सेलाइन कैथार्टिक परगेटिव या ऑस्मोटिक लैक्सेटिव भी बोलते हैं इसको। इसमें सोडियम से रिलेटेड प्रोडक्ट होता है, that is sodium biphosphate, sodium phosphate, potassium sodium tartrate होता है। नेक्स्ट आता है मैग्नीशियम प्रोडक्ट होता है, जिसको मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं, और मैग्नीशियम सल्फेट। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का दूसरा नाम होता है milk of magnesia, okay, milk of magnesia. और इसी तरह से सल्फर भी एज ए कैथार्टिक यूज होता है। तो हमारा जो क्वेश्चन है सैलाइन कैथार्टिक की बात कर रहे हैं, सैलाइन कैथार्टिक में ये वाली कैटेगरीज आती है, ना कि ये वाली, ये जनरल कैथार्टिक है। तो इसबगोल नहीं है यहाँ पे, लिक्विड पैराफिन नहीं है। इसबगोल कौन सी कैटेगरी है, बल्क प्रोड्यूसिंग में आ रहा है। लिक्विड के पैराफिन किस में आ रहा है, स्टूल सॉफ्टनर में आ रहा है। और सेना ग्लाइकोसाइड किस कैटेगरी में आ रहा है, यहाँ पे स्टिमुलेंट की तरह कैटेगरी में। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जिसको मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोलते हैं, तो ये हमारा आंसर क्या हो गया, सी आंसर हो गया। क्लियर है।
फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है preferred inhalant for the patients with severe pulmonary damage. Pulmonary damage का मतलब उसके लंग्स क्या हो गए फ्रेंड्स, लंग्स काम ढंग से नहीं कर रहे, लंग्स डैमेज हो रहा है। लंग्स डैमेज के लिए फ्रेंड्स हमें क्या करना पड़ता है, ध्यान देना, प्रीमिक्स्ड कार्बन डाइऑक्साइड जनरली कहाँ यूज किया जाता है, दो पाँच से सात परसेंट। प्रीमिक्स कार्बन डाइऑक्साइड का मतलब यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ में मिक्स किया जाता है। क्लियर है? जैसा कि CO2 as a stimulant की तरह काम करता है, CO2 stimulant की तरह काम करता है, इसलिए इसको दो से पाँच से सात परसेंट ऑक्सीजन के साथ मिलाया जाता है CO2 को, जो स्टिमुलेंट की तरह काम करता है रेस्पिरेटरी सेंटर के लिए। ऑक्सीजन और हीलियम, हीलियम क्योंकि हीलियम एच ई होता है, ये लाइट वेट होता है, लाइट वेट होता है तो पेशेंट को लेने में बड़ा आसानी होता है और इसीलिए ये प्रीफर किया जाता है पेशेंट को जो सीवियर पल्मोनरी डैमेज होता है, और क्योंकि हीलियम की लेस डेंसिटी होती है नाइट्रोजन से और इसलिए ही ईजी होता है इसको ब्रीथ करने के लिए। नाइट्रोजन का डेंसिटी ज़्यादा होती है और हीलियम की डेंसिटी कम होती है, इसलिए ऑक्सीजन और हीलियम का लिया जाता है। ये हमारा आंसर हो गया ए। क्लियर है? जो पल्मोनरी डैमेज के लिए हीलियम से मिक्स होता है, ना कि नाइट्रोजन से। नाइट्रोजन प्रीफर नहीं करते। क्लियर है? फिर उसके बाद में आता है ड्राई आइस इज क्या है friends. Dry ice basically carbon dioxide को बोलता है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को। Solid carbon dioxide carbon dioxide gas को हम किस में लेते हैं, इस तरह के सिलेंडर में लेते हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड से रिलेटेड दूसरे क्वेश्चंस क्या है देखना फ्रेंड्स। कार्बन डाइऑक्साइड स्टोमक में आ, क्या करते हैं, गैस्ट्रिक एसिड का सिक्रेशन इंक्रीज करता है। पहली कंडीशन, पाँच से सात परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिक्स किया जाता है, ऑक्सीजन के साथ मिक्स किया जाता है। और किस तरह से किया जाता है, मॉर्फिन, हिप्नोटिक और डिप्रेसिंग की पॉइजनिंग में दिया जाता है, जैसे एज ए स्टिमुलेंट की तरह यूज किया जाता है। और जो ड्राई आइस है, जो हमारा क्वेश्चन बनता है यहाँ पे, जो ड्राई आइस है जिसको फ्रोजन कार्बन डाइऑक्साइड बोलते हैं, वेरियस स्किन प्रॉब्लम्स में दिया जाता है, जिसको एक्ने, एक्जिमा और सोरियासिस में इसको यूज किया जाता है। तो ये इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया, आंसर ए हो गया। क्लियर है? फिर आता है friends laughing gas. Laughing gas क्या होता है, एन टू ओ कहलाता है लाफिंग गैस, जिसको ब्लू कलर के सिलेंडर में यूज किया जाता है, जिसको क्या बोला जाता है फ्रेंड्स, नाइट्रस ऑक्साइड बोला जाता है। और नाइट्रस ऑक्साइड, जैसा कि नाइट्रोजन दो है, एक ऑक्सीजन है, इसलिए इसको डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड भी बोलते हैं। तो इस तरह से हमारा आंसर हो गया डी। बेसिकली लाफिंग गैस को यूज कहाँ किया जाता है फ्रेंड, देखना बहुत सिंपल है। पहला है oldest and safest general anaesthetic की तरह यूज किया जाता है।
फ्रेंड्स इस गैस को देने से N two gas, N two gas को देने से क्या होता है, जो पेशेंट होगा वो हंसेगा, हंसेगा तो उसका मुंह खुलेगा, मुंह खुलेगा तो क्या होगा, डेंटल प्रैक्टिस में भी इसको यूज किया जाता है। मुंह खुलेगा, डेंट दांत की प्रॉब्लम है, दांत आराम से उखाड़ देगा। ऑब्स्ट्रक्टिव प्रैक्टिस मिडवाइफरी मीन्स यहाँ पे बच्चे का बर्थ कराते टाइम भी उसको पेशेंट को दिया जाता है। बच्चे का बर्थ के टाइम पे पेन होता है तो उस पेशेंट को क्या दिया जाता है, नाइट्रस ऑक्साइड दिया जाता है, जिसको एन टू ओ बोलते हैं। पेशेंट को क्या होगा, हंसेगा, लाफ करेगा, लाफ करेगा तो क्या होगा, उसकी जो एब्डोमेन की मसल्स है, एब्डोमेन की मसल्स क्या होगी, वो पेट पे जोर पड़ेगा, पेट पे जोर पड़ेगा तो बच्चे का बर्थ इजी से हो जाएगा, जो लाइट एनेस्थीसिया भी प्रोड्यूस करेगा। क्लियर है। और ये जनरली 50-50% दिया जाता है, नाइट्रस ऑक्साइड 50% और 50% oxygen. Preferred analgesia in the obstructive, मतलब बच्चे के बर्थ की बात कर रहे हैं। क्लियर है। तो ये हो गया हमारा आंसर डी, that is यहाँ पे nitrous oxide B and C, dinitrogen oxide भी बोलते हैं। क्लियर है। फिर आता है next friends, choose true statement for ammonium carbonate. Ammonium carbonate क्या करता है फ्रेंड्स, सारे के सारे देखना, used as a respiratory stimulant की तरह यूज किया जाता है। जब भी अमोनियम से रिलेटेड आता है तो रेस्पिरेटरी स्टिमुलेंट की तरह ही होता है। ये दूसरे तौर पे भी यूज होता है, जिसका <clears throat> देखना बेकिंग पाउडर भी यूज किया जाता है, फायर एक्सटिंग्विशर की तरह भी काम किया जाता है, यूज लिया जाता है, अमोनियम कैसीन ग्लू की तरह भी लिया जाता है, सेरामिक्स में भी लिया जाता है और टेक्सटाइल डाइंग में भी इसको यूज लिया जाता है। ये बहुत सारे इसके अदर यूज हो गए, जिसका दूसरा नाम क्या कहलाता है, साल वोलेटाइल या पियर्सन साल्ट या हार्ट हार्ट सन बोलते हैं। और इसको क्या करते हैं, स्पिरिट ऑफ अमोनिया बनाने में भी इसको यूज किया जाता है। इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया दैट is D answer हो गया, all of the ammonium carbonate की बात कर रहे थे। ठीक है। नाउ उसके बाद में फ्रेंड्स अमोनियम क्लोराइड की तरह बात करेंगे। अमोनियम क्लोराइड का जो फॉर्मूला होता है उसको बोलते हैं N H four C L. N H four C L को फ्रेंड्स मैं वाटर के साथ रिएक्शन कराता हूं तो यहाँ बनता है N H four O H plus H C L. Clear है। यदि अब देखना हमारे पास कौन कौन सी कंडीशन है, यदि हम एक जनरल कंडीशन लेते हैं, ये हमारा आ, क्या हो रेस्पिरेटरी सिस्टम बताया है अपन ने, जिसमें फेरिंग्स है, लेरिंग्स है, ब्रोंकियोल है, एल्वियोलाई है, डायफ्राम है, इधर नेजल कैविटी है, ट्रेकिया है, लंग्स एंड ब्रोंकाई है। क्लियर। यहाँ पे जब फ्रेंड्स कफ जमा हो जाता है, कफ जमा हो जाता है पेशेंट, तो यहाँ पे पेशेंट से खांस खांसते टाइम क्या करते हैं, इस तरह से सपोज मैं अपने इसको, तो इस जगह पे कफ जमा हो गया। क्लियर है। इस जगह पे कफ जमा हो गया। जब हम अमोनियम क्लोराइड देते हैं, अमोनियम क्लोराइड देते हैं यहाँ पे, तो अमोनियम क्लोराइड इस जगह पे एक्शन करेगा और एक्सपेक्टोरेंट क्या करेगा, इसको एक्सपेल आउट करेगा, ये कफ बाहर आ जाएगा, यहाँ से इसको रिमूव करेगा। कौन करेगा, अमोनियम क्लोराइड। क्लियर है। तो पहला इसका यूज हो गया एक्सपेक्टोरेंट, तो अमोनियम क्लोराइड की एक तो ये हो गया। जैसा कि फ्रेंड्स मैंने बोला N H four C L, अ, क्या है यहाँ पे, अ, एब्जॉर्ब हो जाता है। एब्जॉर्ब होने की वजह से क्या होगा, ये, अ, कहाँ, अ, नेफ्रॉन में ये ऑस्मोटिक डायूरेटिक की तरह काम करता है। ऑस्मोटिक डायूरेटिक में क्या, अ, तो ये, अ, नेफ्रॉन में ऑस्मोटिक डायूरेटिक का मतलब क्या है, ये वो, अ, खुद तो, अ, बाहर जाता ही जाता है, साथ में वाटर कंटेंट और लेके चला जाता है। इस तरह से ये ऑस्मोटिक डायूरेटिक की तरह काम करता है। तो ये हो गया हमारा ऑस्मोटिक डायूरेटिक। क्लियर है। और जिस तरह से, अ, एक और चीज बताई मैंने, एन एच फोर अंदर जाएगा बॉडी में, एब्जॉर्ब हो रहा है, ये एब्जॉर्ब हो रहा है, तो क्या करेगा ये एन एच, अ, अंदर जाएगा, एन एच फोर ओ एच बनाएगा और एच सी एल बनाएगा, जैसे अपन ने शुरुआत में बोला था ये वाली कंडीशन। एच सी एल यहाँ पे स्ट्रोंग एसिड है, स्ट्रोंग एसिड है तो फ्रेंड्स ध्यान देना, अ, ये क्या करेगा, जो बॉडी कंपार्टमेंट है उसका पीएच क्या करेगा, पीएच डाउन करेगा। इसका मतलब क्या हो गया, एसिडिफायर हो गया। क्लियर है, ये एसिडिफायर हो गया। तो यहाँ पे ये बॉडी के अंदर जाके कर रहा है, तो ये सिस्टमिक एसिडिफायर की तरह भी यूज होता है। इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया that is D answer, all of the means expectorant की तरह काम करता है, ऑस्मोटिक डायूरेटिक की तरह काम करता है एंड सिस्टमिक एसिडिफायर की तरह काम करता है। Answer is D. Clear है। सिस्टमिक एसिडिफायर कब लिया जाता है, जब हम यहाँ पे, अ, कब लिया जाता है, जो, अ, बेसिक ड्रग होता है उनका एक्सक्रीशन इंक्रीज कर रहे हैं तब हमें सिस्टमिक एसिडिफायर दिया जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स, पोटेशियम आयोडाइड किस तरह से यूज होता है, वो उसी कैटेगरी का है, एक्सपेक्टोरेंट की तरह भी यूज होता है। सोर्स ऑफ आयोडीन, क्यों, क्योंकि ये, अ, पोटेशियम आयोडाइड है और ये आयोडीन के सोर्स के तौर पे भी काम में लिया जाता है और ये एंटी फंगल की तरह भी काम करता है, मतलब फंगस को किल करता है। इस तरह से हमारा जो आंसर है फ्रेंड्स डी आंसर हो गया, ऑल ऑफ the above. Clear है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, antimony potassium tartrate is used as. Friends पहला आता है इन काला आजार। काला, अ, सबसे पहले तो आता है कि एंटीमनी पोटेशियम टार्ट्रेट क्या होता है, ये इसका फॉर्मूला होता है टार्ट-, टार्ट्रिक एसिड के साथ में एंटीमनी और पोटेशियम रहता है। ये तो, ये तो एंटीमनी हो गया, ये एंटीमनी हो गया, ये पोटेशियम हो गया और ये पोटेशियम हो गया, साथ में तीन वाटर मॉलिक्यूल है। ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ये वाला स्ट्रक्चर और ये वाला स्ट्रक्चर कौन सा हो गया, टार्ट्रिक एसिड का हो गया। दो टार्ट्रिक एसिड होते हैं। क्लियर है।
काला आजार क्या होता है फ्रेंड्स? काला आजार एक डिजीज होती है जिसको सिस्टोमेसियासिस बोलते हैं या स्नेल फीवर भी बोला जाता है और बिलहार्जिया भी बोलते हैं। ये किसकी वजह से होता है फ्रेंड्स? ये होता है पैरासाइट की वजह से होता है, जो फ्लैट वर्म बो, बोला जाता है या सिस्टोमास भी बोला जाता है। और ये पोटेश एंटीमनी पोटेशियम टार्ट्रेट यूज किया जाता है काला आजार को ट्रीटमेंट के तौर पे। क्लियर है? तो काला आजार में भी यूज किया जाता है, बट ओबियस है ये एज एमेटिक की तरह भी काम किया जाता है और एक्सपेक्टोरेंट के तौर पे भी काम में लिया जाता है। इस तरह से जो हमारा आंसर हो गया वो डी आंसर हो गया, एक्सपेक्टोरेंट, एमेटिक और काला आजार। फ्रेंड्स ये तीनों की तीनों यूज बिल्कुल डाइवर्सिफाइड है, तो ये तीनों के तीनों याद रखना। Antimony potassium tartrate that is used in the kala azar as emetic और as expectorant. Answer is D. Clear? फिर आता है next question friends, mechanism of antidotes are as. Friends antidote क्या होता है? विच काउंटर एक्ट है, काउंटर एक्ट पॉइजन। जो पॉइजन को काउंटर एक्ट कर दे उसको हम एंटीडोट बोलते हैं। फ्रेंड्स पॉइजन को काउंटरैक्ट करने के लिए बहुत सारे तरीके होते हैं, जिसमें पहला आता है फिजियोलॉजिकल एंटीडोट। इसका मतलब ऐसा काउंटरैक्ट किया जाता है जो दूसरा इफेक्ट प्रोड्यूस कर दे। जैसे मान लो बीपी इंक्रीज होता है तो बीपी डिक्रीज कर दे किसी दूसरी कंडीशन से या कोई दूसरा इफेक्ट देके। उसी तरह से केमिकल एंटीडोट क्या होता है, डायरेक्ट रिएक्शन करवाते हैं, केमिकल रिएक्शन करवाते हैं, उसको केमिकल इंटरेक्ट बोलते हैं। जैसे सपोज एचसीएल की रिएक्शन NaOH से करवा दी। क्लियर है? फिर आता है मैकेनिकल एंटीडोट जो प्रिवेंट करता है एब्जॉर्प्शन को। जैसे मैकेनिकल एंटीडोट जनरली क्या लिया जाता है, एक्टिवेटेड चारकोल लिया जाता है। इस तरह से फ्रेंड्स फिजियोलॉजिकल, केमिकल और मैकेनिकल तीनों के तीनों है आंसर। इस तरह से हमारा जो आंसर हो गया है ये आंसर डी हो गया। क्लियर? ये है फ्रेंड्स, हमने आज बहुत सारा देखा, क्वेश्चंस देखे। Thank you for watching. यहाँ पे यदि मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारी प्लेलिस्ट दी हुई है, यदि आपने वो प्लेलिस्ट नहीं देखी तो वो प्लेलिस्ट भी देखिए। आप अपने exam के लिए तैयार रहें और बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके आगे के क्वेश्चन लेके आऊँगा और आपको फिर से और अच्छे से बताऊँगा। Thank you, thank you once again.